इस वीडियो में हम टेन के power n x d x को Reduction formula से सॉल्व करेंगे। तो Reduction formula किधर किधर यूज करना रहता है, तो Reduction formula अगर मेरे को दिया रहेगा किसी फंक्शन के पावर अगर फाइव सिक्स सेवन मतलब कि कोई भी बिग डिजिट दिया हो तो उसमें हम Reduction formula का यूज करते हैं। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। integration ऑफ टेन के पावर एक्स डी एक्स दे रखा है और इसको सॉल्व करने के बाद मेरा इतना आना चाहिए। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे मेरा I N दे रखा है क्या, टेन के power n minus two x tan square x d x. तो ये आ गया मेरा I N. इसको मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि हम जानते हैं sec square x minus tan square x क्या होता है, ये वन होता है। तो अगर अगर हम इसको दो के फैक्टर में तोड़ते हैं तो ये मेरा क्या आ जाता है, sec square x minus one. और यहाँ पे हम जानते हैं कि टेन एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। टेन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। इसी वजह से मैंने यहाँ पे ये वाला फार्मूला का ये टू के फैक्टर में तोड़ा। पिछले वाले वीडियो में मैंने साइन दिया हुआ था तो उसको वन के फैक्टर में तोड़े थे, क्योंकि उसका जो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है वो मेरा क्या होता है, कॉस एक्स होता है। और यहाँ पे टेन एक्स का डिफ्रेंसिएशन मेरा सेक स्क्वायर एक्स होता है। इसी वजह से मैंने यहाँ पे सेक स्क्वायर इसमें से एक टेन को दो के फैक्टर में तोड़े हैं, दो को कॉमन किए हैं, दो को टेन स्क्वायर एक्स लिखे हुए हैं। तो समझ आया होगा कि कैसे वहाँ पे मैंने एक लिया, यहाँ पे कैसे मैंने टू लिया। तो I N equal to ten के power n minus two x tan square x को लिख दिए, sec square x minus one d x. फिर ये हो गया I N equal to ten के power n minus two x sec square x से यहाँ मल्टीप्लाई किए, माइनस का टेन के power n minus two x d x हो गया। फिर मैंने क्या किया, ये I N हो गया और इसको मैंने फिर क्या, जैसे कि मैंने सोचा कि अगर मैं टेन एक्स को अगर अगर टेन एक्स को टी मान लेती हूँ तो मेरा क्या आ जाएगा, ये sec square x d x मेरा क्या आ जाएगा, इसका डिफ्रेंसिएशन आ जाएगा। तो मुझे सॉल्व करने में इजी हो जाएगा। जैसे कि अगर यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने टेन एक्स को टी मान लिया तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, टी के पावर एन माइनस टू तो आ जाएगा, इसके प्लेस पे आ जाएगा मेरा ये। एंड इसको अगर डिफ्रेंशिएट करते हैं तो मेरा आ जाता है sec square x d x equal to d t. तो इसके प्लेस पे मेरा आ गया सिर्फ डी टी। तो हम जानते हैं कि अगर ये मेरा किसी एक्स के पावर एन रहता है उसका integration मेरा क्या आता है, एक्स के power n plus one divided by n plus one, जो कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। फिर माइनस का ये आ गया tan n minus two x d x, जिसको मैं लिख सकती हूँ आई एन माइनस टू। ऐसा क्यों, क्योंकि मेरा क्या था, अगर यहाँ पे पावर में एन था तो उसको I N लिखते थे, तो यहाँ पे पावर में एन माइनस टू है तो उसको क्या लिखेंगे, एन माइनस टू लिखेंगे। और फिर मैंने सॉल्व किया तो I N का वैल्यू आ गया टेन एक्स के power n minus one divided by n minus one minus का आई एन माइनस टू। इसको इधर लाया तो ये आ गया I n plus I n minus two equal to tan x के power n minus one divided by n minus one, जो कि मेरा एक Reduction formula हो गया।